इस्राइल पर इरान और हिजबुला की तरफ से अभी तक के सबसे बड़े हमले का खत्रा बढ़ता ही जा रहा है दरअसल अमेरिकी अखबार दन्यूयोक टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में खुलासा किया था कि इरान इस्राइल पर 15 अगस्ट 2024 तक जवाबी हमला कर सकता है लेकिन इस सब के बीच इस्राइल के उत्री बॉर्डर पर हिजबुला ने कोहराम मचा रखा है और अब ऐसा लग रहा है कि इस्राइल के उपर इरान और हिजबुला की तरफ से डबल अटेक होने जा रहा है दरअसल इस्राइली सेना को इस बात की पुखता जानकारी मिल चुकी है कि हिजबुल्ला की राडवान फोर्स उत्री इसराइल पर जमीनी हमला करने की तैयारी कर रही है। ITF का कहना है कि राडवान फोर्स के पास उत्तर में खुस कर सेटिलमेंट्स में अपना जंडा लहराने और उस इलाके को आग के हवाले करने की ताकत है। और ऐसे में हिजबुल्ला को किसी भी सूरत में हलके में नहीं लिया जाना चाहिए। हिजबुल्ला ने हर एक मिनट में उत्री इसराइल पर छे बड़े हमले किये हैं जिस से इसराइल तहला हुआ है। हिजबुल्ला का कहना है कि ग्यातौन में बने नए 146 वी डिवीजन के हेड़क्वाटर को ग्रेड रॉकेट के इस साल वो से उड़ा दिया गया। हिजबुल्ला का ये भी कहना है कि उसने 12 अगस्त 2024 की सुभा इस हमले के बाद मेतूला सेटलमेंट में कई राउंड रॉकेट और गोला बारूद दागा है। और इस हमले के कुछ घंटों बाद सुमाका मिलिटरी साइट पर गोला बारूद से हमला किया गया। और शाम होते होते करीब 7 बज कर 15 मिनट पर हिजबुला ने हनीता मिलिटरी साइट के करीब इसराइली सैनिकों के उपर बड़ा हमला कर दिया हिजबुला के मुताबिक इस दोरान अल-ालम मिलिटरी साइट पर भी हमला किया गया है और अल-ालम मिलिक्या साइट पर तो सीधे रॉकेट हमला किया गया जिस से आईडियफ को भारी नुकसान हुआ है मैं हिजबुला के इन हमलों के बीच इसराइली सेना के चीफ अव स्टाफ लेफटिनन जनरल हैर्जी हलेवी ने आईडियफ की एक बड़ी बैठक की है जिसमें उन्होंने कई मोर्चों से युद्ध की योजना को मन्जूरी दे दी है हलेवी का कहना है कि हम उचस्तर पर युद्ध के लिए तयार है बड़ी बात ये है कि इस मीटिंग में आईडियफ के डिप्टी चीफ, इंटेलिजन्स हेड, ऑपरेशन के डिरेक्टर्स, उत्री कमांड के मुखिया और एरफोर्स के हेड ने हिस्सा लिया था आपको बता दे कि इस मीटिंग के पीछे एक बड़ा कारण है, वो ये कि 12 अगस 2024 को अमेरिकी फॉक्स न्यूज ने अपनी एक खबर में कहा कि इसराइल पर अगले 24 घंटों में इरान और हिजबुला की तरफ से हमला हो सकता है, जिसके मद्दे नजर आईडियफ ने ये मीटिंग बुलाई थी, इसको लेकर इसराइल के रक्षा मंत्री यौग गिलन्ट का कहना है कि हम सतर्क्ता और तैयारी के दौर में हैं, तहरान और बेरूट से खत्रा हकीकत में कभी भी बदल सकता है, और सभी को इसके बारे में तैयार रहने के लिए बताना जरूरी है, और सतर्क्ता का मतलब ये नहीं कि हम खौफ और दहशत में हैं वहीं इस सब के बीच इरान के उपर इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ता ही जा रहा है, ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी ने संयुक्त रूप से एक बयान जारी करके इरान को चेताबनी दी है, कि वो इसराइल पर हमलान ना करे, जिससे पूरा इलाका एक बड़े युद की च पेट में आ सकता है। आपको बता दे कि ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी ने कहा कि अगर इरान ने इसराइल पर हमला किया, तो वो अपने करत्यों और शांती और स्थिर्था को खत्म करने की जिम्मेदारी लेगा। हाला कि इतना सब होने के बावजूद, इरान के विदेश मंत्री अली बागेदी कानी ने चीन के विदेश मंत्री वैंग यी से साफ कह दिया है कि इरान के पास उप्योक्त जवाब देने और रोकने का अधिकार है। आपको बता दे कि इरान से बढ़ते खत्रों को देखते हुए इसराइल काफी चोकनना हो चुका है और इरानी अटैक को लेकर अमेरिकी अधिकारियों ने भी कहा है कि इरान की तरफ से इस हफते हमला हो सकता है। इसको लेकर अमेरिकी राश्रपती भवन के प्रवक्ता जॉन किर्वी का कहना है कि हमारी चिंता साज़ा है और हम अपने इसराइली समकक्ष को बताना चाहते हैं कि ये इस हफते हो सकता है। आपको बता दे कि जॉन किर्वी ने साफ कह दिया है कि अमेरिकी इरानी हमले के लिए पूरी तरहा से तैयार है। किर्वी के मताबिक हालिया दिनों में अमेरिका ने मिडिल इस्ट में अपनी मौजूदगी को और ज्यादा बढ़ाया है। और ये मौजूदगी तेहरा से 14 अपरेल 2014 को हुई इसराइल पर हमले से 20 ज्यादा है। अमेरिका का कहना है कि हम इसराइल के ऊपर दोबारा अपरेल जैसा हमला देखना नहीं चाहते हैं। लेकिन अगर ये होता है तो अमेरिका इसराइल की रक्षा करेगा। विशसराइल को अमेरा ये से 15 बांप आप थरोई 2 वो अनीय नहीञा ही और मेरी नहींग, पड़ाय को जही हमाँ, कि अवार को अनी चीसाने मीश बाहन इस सो बीद इस जाने ढ़ वीरन शे हैं लब मेखने इसे मिन अभने इस ज 거기 मेंhouse-इसुट बेद मेंशिस्टन जाने, दो चुआ है झाल प्रूबर्चाट सबस्दियर प्रूबर्चाइ याल प्रॉबर झाल झाल